Hello there everyone, welcome back to Sabroz kitchen. आज आपके लिए लाई हूँ बिल्कुल ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बन जाने वाली ब्रेड की एक यूनिक recipe. इसमें आपको वड़ा पाव के साथ साथ ब्रेड पकोड़े का भी टेस्ट आने वाला है और ऊपर से ये बिल्कुल ही जैसे कि बर्गर के अंदर की टिक्की होती है वैसी क्रंची बनकर रेडी होने वाली है। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल ही आसान सी recipe मैं आज आपके लिए लाई हूँ। उम्मीद करती हूँ ये video आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आ जाए तो एक लाइक ज़रूर से दे दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर आप न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इस recipe की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन और पैन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, करीब दो चम्मच ही ऑयल हमें डालना है और ऑयल को गर्म होने देंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे राई यानी कि मस्टर्ड सीड्स और इसी के साथ ऐड कर लेंगे ज़ीरा। तो एक चम्मच राई डाल लेंगे और एक चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। इसी के साथ थोड़ी सी हींग डाल देंगे और इसके बाद यहाँ पे मैंने लिए हैं आलू। तो आलू को मैंने उबाल लिया था और उबालने के बाद इस तरीके से इसको हाथों से मैश कर लेंगे और पैन में डालते जाएंगे। तो ये बहुत ही झटपट सी और सिंपल बन जाने वाली recipe है। बहुत ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत है, फिर भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होती है। तो देखिए इस तरीके से हमें आलू को मैश कर लेना है। छोटे बड़े पीसेस रह जाए उसका डर नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। इस तरीके से सारे आलू मैंने मैश कर लिए और अब इस पर मैं डाल रही हूँ हरी मिर्ची की चटनी। तो यहाँ पे मैंने धनिया, लहसुन और हरी मिर्ची की चटनी बना ली थी। उस चटनी को हम इसमें ऐड कर लेंगे। इसी के साथ ऐड कर लेंगे हल्दी पाउडर। तो करीब एक चम्मच भर के हमें हल्दी पाउडर डाल देना है। अब सारी ही चीज़ों को कर लेंगे हम बढ़िया तरीके से मिक्स। फ्लेम को इस वक्त मैंने लो रखा है। टेस्ट के हिसाब से नमक भी डाल लेंगे और अब सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। थोड़े बहुत आलू को इस तरीके से स्पैटुला या चम्मच से मैश कर लेंगे और चंक्स रह जाए तो उसका भी कोई टेंशन नहीं। तो ये हमारी स्टफिंग या फिर सब्ज़ी बनकर रेडी है बिल्कुल ही, चाहे ब्रेड पकोड़ा कहे या कहे वड़ा पाव। तो अब इसके ऊपर लास्ट में हम ऐड कर लेंगे हरा धनिया और हरे धनिया का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। आप चाहे तो इसमें कड़ी पत्ता भी ऐड कर सकते हैं जब आप तड़का दे रहे हैं तब। तो बस धनिया को ऐड करने के बाद गैस को बंद कर देना है और धनिया को भी हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और अब इस स्टफिंग को हमें बिल्कुल ही ठंडा होने के लिए रख देना है पंखे के नीचे।
तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैंने लिया है बेसन। तो यहाँ पे आप चाहे तो बेसन की जगह मैदा, गेहूँ का आटा या कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। लेकिन क्योंकि वड़ा पाव हो या ब्रेड पकोड़ा हो तो उसके ऊपर की कोटिंग बेसन से होती है, इसलिए मैंने बेसन लिया है। आप इसकी जगह बाकी की तीनों चीज़ों में से भी कोई ले सकते हैं। अब इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, करीब एक चौथाई चम्मच, और इसी के साथ थोड़ी सी हींग डाल लेंगे। हींग की जगह आप अजवाइन का यूज़ भी कर सकते हैं। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे और सारी ड्राई चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें चिली फ्लेक्स या फिर हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका एक घोल प्रिपेयर कर लेंगे। तो जैसे कि हम वड़े तलने के लिए या पकोड़े तलने के लिए बैटर रखते हैं, बस वैसा ही थिक बैटर रखना है। बहुत पानी जैसा भी नहीं करेंगे और बहुत गाढ़ा भी नहीं। तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करती जा रही हूँ और इसका एक घोल बनाकर रेडी कर ले रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके का एक घोल मैंने रेडी कर लिया है। क्योंकि हम आज की जो recipe है वो ब्रेड से बना रहे हैं, इसलिए घोल पतला भी रह गया तो टेंशन नहीं है। तो ये जो ब्रेड मेरे घर में बच गई थी, वो ब्रेड मैंने ले ली है। तो यहाँ पे मेरे पास करीब पाँच ब्रेड बची थी। इन ब्रेड को हमें इस पानी में डिप करके निकाल लेना है फटाक से। और ये देखिए, इसको इस तरीके से हम प्रेस कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा का जो पानी है वो निकल जाए। ये प्रोसेस करने से ब्रेड जो है वो नरम हो जाती है और हमें इसके जो वड़े बनाने हैं वो आसानी से बन जाते हैं। तो इस तरीके से सारा पानी हम निचोड़ लेंगे दबा दबा कर। और इसके बाद जो हमने बैटर रेडी किया था वो बिल्कुल ही ठंडा हो चुका है। तो अब बैटर में से एक बॉल ले लेंगे और इसमें स्टफ़ कर लेंगे। तो जितना आप चाहे उतना भर सकते हैं। इसमें फटने का डर ये वो कुछ भी नहीं रहता। अगर फटे तो भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि हमें इसे बेसन से कोट करना है। तो इस तरीके से हम एक बॉल बना लेंगे, बॉल रेडी कर लेंगे। एक्स्ट्रा का पानी होगा वो निकाल लेंगे। और ये देखिए, ये बॉल जो है हमारी बनकर रेडी है। तो इस तरीके से आपको सारे जो है ब्रेड पीसेस में से बॉल बनाकर रेडी कर लेने हैं। इसके शेप का कोई भी डर नहीं है, जैसा आपसे बने टेस्टी ही बनने वाला है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरीके से आप बॉल प्रिपेयर कीजिए। तो थोड़ा सा डिप करेंगे और उसी टाइम पे निकाल लेंगे ब्रेड को। और उसके बाद इसको इस तरीके से सारा ही पानी निचोड़ लेना है। किनारे अगर आपको लगे कि बहुत सख्त है तो आप किनारे हटा भी सकते हैं और नहीं हटाएँगे तो पानी से ये नरम हो ही जाते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पर ब्रेड बची हुई नहीं है तो फ्रेश ब्रेड की भी ये recipe बनाकर आप रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पानी जो है वो निचोड़ लिया है बढ़िया से और अब इसमें भर लेंगे हम स्टफिंग। तो किनारों में पानी ज़्यादा रह जाता है तो उसको बराबर से प्रेस करके निकाल लीजिएगा। और बस इसमें डाल देंगे स्टफिंग। तो स्टफिंग भरना भी बहुत ही आसान है, इसमें कोई झंझट नहीं है।
और इस तरीके से एक बॉल रख लेंगे स्टफिंग जो हमने बनाई है उसकी, और इसको बंद कर देंगे। तो बस जैसे आप बंद कर सके वैसे इसको दबा के बंद कर लीजिए। इस तरीके से ये आराम से चिपक जाएगा और खुलेगा भी नहीं। तो बस एक गोल शेप दे दीजिए इसको हाथों से प्रेस कर करके, और ये ऐसे ही रह जाएगा, खुलता नहीं है ये। तो बस इसी तरीके से सारे जो है वड़े हम प्रिपेयर कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पाँच वड़े, क्योंकि मेरे पास पाँच ब्रेड थी तो पाँच वड़े मैंने प्रिपेयर करके रख लिए हैं। और अब चलिए इसको फ्राई करने के प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। तो या तो आप चाहे तो ब्रेड को डायरेक्ट ही इसमें कोट कर सकते हैं, वरना मैंने लिए हैं यहाँ पे ब्रेड क्रम्स। तो ब्रेड में से जो किनारे वगैरह बच जाते हैं ना, उनको मैंने मिक्सचर में पीस कर इनको ड्राई रोस्ट कर लिया, मतलब सूखा ही सेक लेना है पैन पर। तो इससे क्या होगा, जो हम कोटिंग करेंगे वो बहुत देर तक क्रिस्पी पड़ी रहेगी। अगर हम डायरेक्ट ब्रेड का यूज़ कर लेंगे बिना सेके उसको, तो वो ब्रेड क्रम्स बहुत जल्दी नरम पड़ जाते हैं फ्राई होने के बाद। तो इस प्रोसेस से आपको बहुत ही आसानी होगी। हमेशा जब भी ब्रेड बचती है तो मैं इस तरह से इसको मिक्सचर में घुमा के सेक कर और डब्बा भर के रख लेती हूँ। फ्रिज में आप इसे बहुत समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी मन चाहे तब इसमें से आप जो भी recipe चाहे वो प्रिपेयर कर सकते हैं। तो अब चलिए, यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म होने रख दिया है। तो ऑयल को पहले अच्छा खासा गर्म कर लेंगे और उसके बाद फ्लेम को लो कर लेंगे। तो यहाँ पे जो हमने ये बॉल्स या वड़े बनाए थे उनको हम इस बैटर में डिप कर लेंगे। तो बढ़िया से हमें इसे डिप कर लेना है। आप देख सकते हैं बैटर ना तो मैंने बहुत पतला रखा है और ना ही बहुत ज़्यादा थिक रखा है। तो बस दोनों ही तरफ से कोट कर लेंगे। उसके बाद हाथों से उठाकर इसको हम ब्रेड क्रम्स के अंदर कोट कर लेंगे। तो ये बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, ज़्यादा झंझट भी नहीं है और टेस्ट तो बिल्कुल ही जैसे आप मुंबई वड़ा पाव खा रहे हो वैसा टेस्ट आता है। तो इसको मैंने कर लिया है डिप इस ब्रेड क्रम्स में। आप देख सकते हैं बढ़िया सी इसकी कोटिंग हो चुकी है और बस फटाफट से हमें इसे फ्राई करना है। इसे फ्राई करने में भी दो मिनट से ज़्यादा का टाइम नहीं लगता है। तो फ्लेम को हमें बिल्कुल ही हाई रखकर ऑयल को गर्म कर लेना है और उसके बाद हम फ्लेम को लो कर लेंगे। तो ऑयल बढ़िया से गर्म है तो चलिए डाल देते हैं ये जो वड़ा हमने प्रिपेयर किया है। तो बस इसको डालते बराबर नहीं चलाएंगे, थोड़ी सेकंड्स के लिए रहने देंगे। उसके बाद उलटते पलटते हमें इसे बढ़िया सा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। आप खुद ही महसूस कर पाएंगे कि ये क्रिस्पी हो चुका है। बस इतनी देर हमें इसे फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर हो चुकी है और ऊपर से इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा ऑयल डाल लेंगे और इसके बाद इसको हम पलट लेंगे। तो बस दो या तीन बार इसे पलटना है, ज़्यादा उलट पलट नहीं करेंगे हम इसकी। तो ये देखिए एक साइड से बढ़िया कलर आ चुका, आप देख सकते हैं थोड़ी ही देर में ये फ्राई हो जाता है।
तो बस जब दूसरी साइड से भी बढ़िया कलर आ जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे और इसी तरीके से हमें सारे जो है वो फ्राई कर लेने हैं। और फ्रेंड्स, ये ज़्यादा ऑयल भी अब्जॉर्ब नहीं करता है क्योंकि ब्रेड के ऊपर हमने जो है बेसन की कोटिंग की है, इसलिए इसमें ऑयल भी नहीं जाता है। तो बस इसी तरीके से हम सारे जो वड़े हैं वो फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पांचों वड़े जो है वो फ्राई कर लिए हैं। अब आपको मैं इसका क्रंच सुना देती हूँ। तो फ्रेंड्स, सुना ना आपने कितने क्रिस्पी बन के रेडी हुए हैं। मैं अंदर से भी इसका टेक्सचर जो है वो आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल ही जिसको वड़ा पाव पसंद है वो ये recipe एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये video पसंद आया होगा। बच्चे बड़े सभी इसे पसंद करेंगे। ये recipe आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अगर video पसंद आ गई हो तो इसे एक लाइक भी ज़रूर दे दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और स्क्रीन पे साइड में जो recipes आ रही है वो भी झटपट वाली और यमी सी है, उन्हें भी ज़रूर से विज़िट कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।